Hello friends, welcome back to my channel Amriti fashion villa. आज की वीडियो में हम लड्डू गोपाल जी के लिए ड्रेस बनाने वाले हैं। एकदम सिंपल और आसान तरीके से हमने इसे बनाया है। और ये रहे चार नंबर के कान्हा, इन्हें पहना के दिखाती हूँ। ये सभी कान्हा जी लोग सेल होने के लिए आते हैं, तो वीडियो में इसलिए क्लियर कर देती हूँ क्योंकि वुडन के ऊपर बिठाती हूँ तो आप लोग कमेंट करते हैं कि आपने भगवान जी को ऐसे बिठा दिया, तो इनकी पूजा नहीं करती, बस मैं वीडियो के लिए दिखा देती हूँ आपको, जिससे अगर मैंने चार नंबर के लिए बनाया है तो आपको समझ में आया कि हाँ चार नंबर को इस तरह से फिट आ जा रहा है। बट ये सेम ड्रेस आप तीन नंबर और पांच नंबर को भी पहना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होती है, बहुत इजीली आ जाएगी। तो तीन, पांच और चार के लिए बना लीजिए। बाकी वीडियो में मैंने आपको बताया है कि आप इसे सभी साइज में बना सकते हैं। ये देखिए, ये हो गया है। हम इस तरह से यहाँ पे पीछे से डोरी को बांध देंगे। बहुत ही सिंपल और आसान तरीके से मैंने इसे आपको बनाना बताया है। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज आप चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन पर प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लें, जिससे मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और अगर आपने मुझे अभी तक इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो मुझे वहां पर भी फॉलो करिए। मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है amritifashionvilla फिफ्टी, या फिर लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ड्रेस के साथ मैचिंग की कैप का लिंक मैं आपको इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, वहां से देख के आप सभी साइज में कैप भी बना सकते हैं। तो आप इसे इजीली बनाइए और अपने कान्हा जी को पहनाइए। चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं और देख लेते हैं हमने इसे कैसे बनाया है कान्हा जी के लिए। ये देखिए, सबसे पहले हमने यहाँ पे ये ऊन लिया हुआ है और इसके साथ हमने ये टू एम एम में क्रोशिया हुक ली हुई है। एकदम सिंपल और आसान तरीके से आपको बनाना दिखाऊंगी। तो ये देखिए, हमें सबसे पहले अपना ऊन लेना है और ये मैं डबल करके इसलिए यूज़ करती हूँ क्योंकि ये ऊन बहुत पतला आता है, ये कढ़ाई करने के लिए आता है, इसमें बिल्कुल भी रेसे नहीं निकलते हैं, इसलिए इसे मैं यूज़ कर लेती हूँ। आप इसकी जगह पे नॉर्मल ऊन भी ले सकते हैं। सबसे पहले हम देखें इस तरह से एक लूप बना लेंगे, ये हमने बना लिया। अब हम इसमें अपने हुक को डालेंगे और डालने के बाद ये देखें इस तरह से हुक को डालना है और डालने के बाद खींचना है। ये हमने खींच लिया है, देखिए एकदम ये ऐसा हल्का है, हमारी हुक इजीली इसमें सरक रही है। अब हम यहाँ पे चेन बनाएंगे। ये देखें, ये एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह। हमने यहाँ पे चौदह चेन बनाई। अब देखिए एक चेन हमारी हुक में है, इसके बाद हम एक और दो, दो चेन छोड़ेंगे और जो तीसरी चेन है हम इस तरह से करेंगे और तीसरी चेन में हुक को डालेंगे। पीछे से फंदे को निकाला, तीन फंदे हैं, दो फंदे से एक बार, दो फंदे से एक बार। फिर हमने इस तरह से किया, सेम जगह डाला, फंदे को निकाला, तीन फंदे हैं, दो फंदे से एक बार, दो फंदे से एक बार। फिर वही चीज हम इस तरह से करेंगे, अगली चेन में डालेंगे, पीछे से फंदे को निकाला, तीन फंदे हैं, दो फंदे से एक बार, दो फंदे से एक बार। फिर हमने इस तरह से किया, सेम जगह डाल दिया, फंदे को निकाला, तीन फंदे हैं, दो फंदे से एक बार, दो फंदे से एक बार। इसे हम डबल क्रोशिया बोलते हैं। इसी तरह हम यहाँ पे सभी चेन में दो दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। अब अगली चेन में भी देखिए डालना है, तीन फंदे हैं, दो फंदे से एक बार, दो फंदे से एक बार। फिर इस तरह से किया, सेम जगह डाला, दो फंदे से एक बार, दो फंदे से एक बार। ऐसे ही करके हम यहाँ पे सभी चेन में दो दो बार डबल क्रोशिया बना लेंगे। चलिए बना लेती हूँ, फिर आगे आपको बताऊँगी कि क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे सभी चेन में दो दो बार बना दी है डबल क्रोशिया। अब हमें क्या करना है, यहाँ से इसे टर्न करना है। टर्न करने के बाद हमने यहाँ एक और दो दो चेन बनाई, इस तरह से करेंगे। अब देखिए फ़र्स्ट चेन में हमने डाला, पीछे से फंदे को निकाला, तीन फंदे हैं, दो फंदे से एक बार, दो फंदे से एक बार। फिर हमने इस तरह से किया, सेम चेन में डाला, फंदे को निकाला, तीन फंदे हैं, दो फंदे से एक बार, दो फंदे से एक बार। पहली चेन में हमने दो बार डबल क्रोशिया बना ली। अब अगली दो चेन में हम एक एक बार बनाएँगे। तो देखिए एक बार हमने बनाया, फिर नेक्स्ट चेन में हमने एक बार डबल क्रोशिया बना दी और फिर इसके बाद जो चेन आई इसमें हम दो बार बना लेंगे। तो ये एक और यही सेम चेन में एक और बार, ये देखें दो हो गया। फिर यहाँ पे हम अगली दो चेन में एक एक बार बना लेंगे। ये देखें एक बार हो गया, फिर अगली चेन में भी एक बार। मीन्स हमें यहाँ पे दो चेन में एक एक बार और जो तीसरी चेन आएगी उसमें दो बार डबल क्रोशिया बनानी है। देखिए ये तीसरी चेन है तो इसमें हम दो बार बुन लेंगे, ये एक और यही सेम चेन में एक और बार। इसी तरह से हम अपना ये पूरा रो कंप्लीट करेंगे। चलिए करती हूँ, फिर आगे बताऊँगी क्या करना है। ये देखिए यहाँ पे हमारी सेकेंड रो भी कंप्लीट हो गई है। अब हम यहाँ पे अपनी थर्ड रो स्टार्ट करेंगे। तो वही हमें इस तरह से एक और दो, दो चेन हमने बनाई। दो चेन बनाने के बाद जो हमारी फ़र्स्ट चेन है इसमें हमने डाला, देखिए तीन फंदे हैं, दो फंदे से एक बार, दो फंदे से एक बार। फिर हमने इस तरह से किया, सेम चेन में ही हम दो बार बना लेंगे। इसके बाद हमें चार चेन में एक एक बार बनाना है। ये देखें ये एक बार हो गया, फिर अगली चेन में भी हम एक बार ही बनाएँगे। दो चेन में हमने एक एक बार बना लिया, तीसरी चेन में भी हमने एक बार बना दिया, चौथी चेन में भी हमने एक बार बना दिया। अब ये जो पांचवी चेन आएगी इसमें हम दो बार बुनेंगे। तो ये देखिए ये एक और यही सेम चेन में एक और बार, ये हो गया। अब इसके बाद फिर हमें चार चेन में एक एक बार और पांचवी चेन में दो बार बुनना है। इसी तरह से अपना ये पूरा रो कंप्लीट करना है। चलिए करती हूँ, फिर आगे बताऊँगी क्या करना है। ये देखिए हमारे यहाँ पे थर्ड रो भी कंप्लीट हो गई। अब फोर्थ रो आप देखिए बहुत ध्यान से देखिएगा क्योंकि इसी रो में हम अपनी स्लीव वगैरह भी निकालेंगे, तो आप ध्यान से देखिएगा कि हम कैसे बुन रहे हैं इसे। यहाँ पे हमें सबसे पहले वैसे ही चेन बनानी है। देखिए एक और दो, यहाँ पे आपको इस चीज का ध्यान देना है, ये सारी जो हम रो बनाएँगे किसी भी चेन में हम दो बार नहीं बनाएँगे डबल क्रोशिया। आप ध्यान से देखिए कि मैं कैसे बुन रही हूँ। ये हमने जो दो चेन बनाई है इसे भी हम एक डबल क्रोशिया ही मानते हैं, तो इस तरह से करेंगे और फर्स्ट चेन में ही हमारी डबल क्रोशिया बन गई। तो देखिए यहाँ पे दो डबल क्रोशिया हमारी हो गई, पहले वाली हमारी जो चेन थी वो और ये डबल क्रोशिया दो हो गई हमारी। फिर अगली चेन में हमने बनाया, ये हमारी तीन हो गई। फिर अगली चेन में हमने बनाया चार हो गई। फिर अगले चेन में हमने बनाया पाँच हो गई और फिर अगले चेन में हमने बना लिया छः हो गई। हमने छः डबल क्रोशिया बनाई। इस तरह से करेंगे। यहाँ पे देखें एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ चेन छोड़ने के बाद नौवीं चेन में डालेंगे और डबल क्रोशिया बुन देंगे ये इस तरह से। फिर हमने ऐसे किया, हमने यहाँ पे अभी एक चेन में बनाया है डबल क्रोशिया, टोटल ग्यारह चेन में हमें बनाना है। देखिए दो चेन में हो गया हमारा डबल क्रोशिया, सभी चेन में एक एक बार बना रही हूँ। ये हमारा तीसरी चेन में डबल क्रोशिया, ये चौथी चेन में हमने बना लिया डबल क्रोशिया, ये पांचवी चेन में, ये छठी चेन में, ये सातवीं चेन में, ये आठवीं चेन में, ये हमारी नौ, ये देखें दस और ये लास्ट ग्यारह ग्यारह चेन में हमने डबल क्रोशिया बुन दी। फिर हम इस तरह से लपेटेंगे और यहाँ पे देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ आठ चेन छोड़ने के बाद अगली चेन में हम फिर से डबल क्रोशिया बना लेंगे। अब यहाँ पे जितनी भी चेन बची है सभी में हम बना ले रहे हैं। देखिए हमने अभी तक दो बनाई है, ये तीन, ये चार, ये हमारी पाँच, छ और ये सात, ये हमारी हो गई। ये देखें ये इस तरह से हमारा आएगा। एक साइड से हमने थोड़ा सा चौड़ा कर दिया है कि हल्का सा इस पे हल्का सा चढ़े बस। ये देखें इस तरह से हमारी अभी चोली इतनी हुई है। अब यहाँ पे हमें एकदम सीधी सी लाइन मिल गई है, तो इसी लाइन में हम सभी चेन में एक एक बार डबल क्रोशिया बुनेंगे। कैसे बुनते हैं आपको बता देती हूँ। ये देखें इस तरह से हमने यहाँ पे एक और दो, दो चेन बनाई और यहाँ ऐसे करके डबल क्रोशिया बुन देंगे, ये इस तरह से सभी चेन में सिर्फ एक एक बार। तो चलिए मैं इसे बुनती हूँ, फिर आगे आपको बताऊंगी कि क्या करना है। ये देखिए हमारे यहाँ पे ये रो कंप्लीट हो गई है, ये हमारी चोली भी अब कंप्लीट हो गई है। अब आपको जिस भी साइज के लिए चोली बनानी हो, आप इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, वहां से देख के आप चोली बनाइए और उसके बाद घेर इसी तरह से स्टार्ट होगा। जैसे मैं इसमें कर रही हूँ सेम, कोई चेंज नहीं होगा, सभी साइज में आपको इसी तरह से स्टार्ट करना है। तो चलें अब हम घेर स्टार्ट करते हैं। हमें क्या करना है, इस तरह से एक और दो, दो चेन बनाए। आप चाहें तो यहाँ से अपना दूसरा कलर भी लगा सकते हैं। हमने दो चेन बना ली और अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे जितनी भी चेन है सभी चेन में दो दो बार डबल क्रोशिया बुनेंगे। तो देखिए हमने एक बार बुना पहले चेन में और यहीं पे एक बार और, ऐसे ही हमें सभी साइज में करना है। अपनी चोली बना लीजिए, उसके बाद चोली जो कंप्लीट हो उसके बाद सभी चेन में दो दो बार डबल क्रोशिया, सब कुछ ऐसे ही करना है हमें। ये देखें ये हमने एक बार और ये दो बार, दो बार डबल क्रोशिया हो गई। फिर अगली चेन में हमने दो बार बनाया एक और ये दो। इसी तरह हम यहाँ अपनी पूरी रो कंप्लीट करेंगे। चलिए करती हूँ, फिर आगे बताऊंगी क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे सभी चेन में दो दो बार डबल क्रोशिया बना दी है। अब हमें क्या करना है, इसे यहाँ पे ऐसे ज्वाइंट कर लेना है। तो यहाँ पे हम इसे ज्वाइंट कर लेते हैं क्योंकि इतने के बाद हम इजीली पहना लेंगे कान्हा जी को। तो ये हमने इस तरह से यहाँ से ऊन को निकाला और इसी ऊन को यहाँ से भी निकाल लेंगे।
यहाँ पे हम सीधी साइड से ही अपनी बुनाई स्टार्ट करेंगे। ये हमने निकाल दिया है, ये देखिए इस तरह से ये ऐसे करके हमारा घेर यहाँ पे आ गया है। आप चाहें तो इधर अपनी सीधी साइड कर सकते हैं और आप चाहें तो इस साइड भी अपनी सीधी साइड कर सकते हैं। तो मैं यही साइड कर देती हूँ सीधी वाली। ये देखिए जिधर भी आपको लगे कि आपका अच्छा फिनिशिंग है आप उधर कर लीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब हम यहाँ पे इसे बुनेंगे। तो देखिए हम कैसे बुनेंगे, एकदम ईजी है गाइस, बहुत ईजी। ये देखिए सबसे पहले तो हमें यहाँ पे एक दो, हमने दो चेन बनाई है। अब हम क्या करेंगे, ऐसे करेंगे और ये जो हमारी पहली हमने यहाँ पे देखिए आपको पहली ये जो दो चेन दिख रही है इसे हमने छोड़ना है और इसके अगले वाले में इस तरह से ऐसे डालना है। हमने डबल क्रोशिया में डाला है, फंदे को ऐसे हमने निकाला, निकालने के बाद हल्का सा फैलाएंगे और फैलाने के बाद हम इसी में अपनी डबल क्रोशिया बुन देंगे। ये हमने बुन दिया। फिर हमने इस तरह से किया। अब अगली ये देखिए ऊपर जो चैन दिख रही है ये वाली, हमें इस चेन में बनाना है डबल क्रोशिया। ये हमने चेन में डबल क्रोशिया बना दी। फिर हम इस तरह से करेंगे तो देखिए हमने यहाँ पीछे इस वाले में डबल क्रोशिया में उठा के बुना था, तो एक डबल क्रोशिया को छोड़ेंगे और अगली जो डबल क्रोशिया है उसमें हम उठा के बुन लेंगे। ये हमने उठाया और बुन दिया। फिर हमने इस तरह से किया। अब इसके बाद जो ऊपर चेन दिख रही है इसमें हम डबल क्रोशिया बुनेंगे। ये हमने बुन दिया। अब देखिए हमने यहाँ पे फैला के आपको दिखाती हूँ। ये देखिए ये इस वाले में हमने उठा के बुना है, इस वाले में, तो हम इसे छोड़ेंगे और इसके बाद वाले में हम फिर से उठा के बुन लेंगे। ये देखिए ये इस तरह से हमने उठा के बुन दिया और फिर अगली जो चेन होगी उस चेन में हम ऊपर बुनेंगे। ये हमने बुन दिया। फिर आपको फैला के दिखाती हूँ। ये देखिए इस वाले में हमने डबल क्रोशिया में उठा के बुना है, तो हम इसके बाद वाली एक डबल क्रोशिया छोड़ेंगे और उसके बाद जो है डबल क्रोशिया उसमें हम उठा के बुनेंगे, ये ऐसे करके। तो चलिए अब मैं इसी तरह से अपनी ये रो कंप्लीट करती हूँ। यहाँ पे हमारे कोई भी डबल क्रोशिया इंक्रीज नहीं हो रही है, यहाँ पे जितनी है उतनी ही हमारी सेकेंड रो में भी रहेगी। तो चलिए मैं इसे कंप्लीट करती हूँ, फिर आगे बताऊंगी क्या करना है। ये देखिए यहाँ पे हम बुनते हुए लगभग लास्ट तक आ गए हैं। तो अब यहाँ पे हमने अभी चेन में बुना है, तो हम डबल क्रोशिया में इस तरह से उठा के बुनेंगे। ये हमने बुन दिया। फिर इसके बाद हम एक चेन में बुनेंगे और एक चेन में बुनने के बाद इधर हम ये देखिए आप चाहें तो इस तरह से ऐसे दोनों में उठा के बुन सकते हैं, क्योंकि स्टार्टिंग में यहाँ पे चेन थी तो ये बराबर हो जाएगा हमारा। ये हमने उठा के बुना और फिर देखिए इसे हम ज्वाइंट कर लेंगे। ये इस तरह से यहाँ पे हमने डाला, फंदे को निकाला और ये हमारा ज्वाइंट हो गया। ये देखिए ये हमारा दो रो यहाँ पे अभी कंप्लीट हुई है। आपको ये डिज़ाइन हमारा थोड़ा थोड़ा समझ आ रहा होगा। अब हम यहाँ पे इसे आगे कैसे बुनेंगे, ये देखिए यहाँ पे हमने एक, दो दो हमने चेन बनाई, इस तरह से करेंगे और दो चेन बनाने के बाद यहाँ पे हमें अपनी फ़र्स्ट चेन में डालना है इस तरह से और हमें बुनना है। दो चेन नहीं, यहाँ पे हम तीन चेन बुनेंगे। ये देखिए इस तरह से हमने तीन चेन बुनी और ये फ़र्स्ट वाले में डालेंगे और ये हमने डबल क्रोशिया बुन दिया। तो देखिए जो हमने तीन चेन बनाई ये भी हमारा एक डबल क्रोशिया और एक हमने बुन ही दिया, तो दो हो गया हमारा। हम इस तरह से करेंगे, यहाँ पे हमने अपना ये जो हमने उठा के बुना था इसमें हमने डाला, फंदे को निकाला और बुन दिया। ये देखिए ये इस तरह से हमने यहाँ पे इसे बुन लिया है। और फिर हम क्या करेंगे, जब आप यहाँ से अपने डबल क्रोशिया वाले में उठा के बुनेंगे तभी आपको यहाँ पे एक चेन बना लेनी है। और एक चेन बनाने के बाद यहाँ पे हमने डाला, हमने एक बार डबल क्रोशिया बुनी और यही सेम जगह डाल के एक और बार डबल क्रोशिया बुनेंगे। अब यहाँ पे हमारा फंदा इंक्रीज हो रहा है। फिर हमने इस तरह से किया, ये हमारी जो डबल क्रोशिया उठा के हमने बुना था डबल क्रोशिया में, वो हमें बुन लेना है। ये इस तरह से हमने बुना, बुनने के बाद हमने एक चेन बनाई और एक चेन बनाने के बाद यहाँ पे हम इस तरह से बुनेंगे एक डबल क्रोशिया और ये दो डबल क्रोशिया। ये हो गया हमारा। फिर हमने इस तरह से किया, यहाँ पे हमने ऐसे देखिए डबल क्रोशिया में डाल के उठाना है, यहाँ से ऊन को निकालेंगे और यहाँ पे हल्का सा मैं फैला के बुन रही हूँ। ये देखिए जब डबल क्रोशिया से उठा के बुनना है तो हल्का सा फैला लेना है और फैलाने के बाद बुनना है। बुनने के बाद हमने फिर से एक चेन बनाई और ये देखिए यहाँ पे हमें डाल के बुनना है। ये आप ये जो चेन है इसमें नहीं, यहाँ पूरा हम अंदर इस तरह से ऐसे डाल के बुनेंगे। इस चीज़ का आपको ध्यान देना है। ये एक बार हमने बुना और यही सेम जगह हमने एक और बार बुन दिया। बस इसी तरह से अपना ये पूरा रो कंप्लीट करेंगे। चलिए करती हूँ, फिर आगे बताऊंगी क्या करना है। ये देखिए यहाँ पे हम लगभग एंड में आ गए हैं, तो ये अभी हमने उठा के बुना है। तो इसके बाद हम यहाँ एक चेन बना लेते हैं। ये हमने बना दिया और इसके बाद हम यहाँ पे इस तरह से डाल के डबल क्रोशिया बुनेंगे। हमने एक बार बुन दिया और यहीं पे हमने एक और बार बुन दिया, हमारा हो गया। फिर हमने इस तरह से किया और यहाँ पे ये जो हमारा उभरा वाला है डबल क्रोशिया में डाल के हम इसे बुन लेंगे। ये हमने बुन लिया। फिर इसके बाद हमने एक चेन बनाई और यहाँ पे डाल के हम डबल क्रोशिया बुन देंगे। ये हमने एक बार बुन दिया और यहीं सेम जगह डाल के हमने एक और बार बुन दिया। फिर हमने इस तरह से करना है और ये जो हमने उभरा वाला अपना बनाया था लास्ट वाला, उसे हम इस तरह से बुनेंगे। बुनने के बाद हमने एक चेन बना के और इसे यहाँ पे ज्वाइंट कर लेना है। ये हमने ज्वाइंट कर दिया। ये देखिए ये इस तरह से हमारा हो गया है।
हमने यहाँ पे तीसरी रो भी अपनी बुन दी है। अब इसके बाद देखिए अभी हमने तीसरी रो में एक एक फंदा इंक्रीज़ किया है। हमने बीच बीच में अपने उभरे वाले के बीच बीच में देखिए दो दो डबल क्रोशिया है, तो इस रो में भी हमें वही चीज़ करनी है। तो हम पहले क्या करेंगे, ये देखें ये एक चेन आगे आएंगे ऐसे करके, जिससे हमें ये अपना उभरा वाला मिले, क्योंकि हमें इसी से डायरेक्ट स्टार्ट करना है। तो देखें यहाँ पे हम ये ऐसे एक और दो, दो चेन बना के हमारा जो ये उभरा वाला है इससे स्टार्ट करेंगे। ये हमने ऐसे करके ये देखें बुन देना है, ये एक और दो। और उभरा वाला बुनने के बाद हमने यहाँ पे देखें एक चेन बनाई और एक चेन बनाने के बाद यहाँ पे ये देखिए एकदम जो हमने उभरा वाला बनाया है एकदम उसके पास डाल के और इस तरह से ये एक बार डबल क्रोशिया और ये दो बार डबल क्रोशिया हमने बुन दी। अब देखिए बीच में हमारा दो डबल क्रोशिया है, इस तरह से करना है और जो उभरा वाला है इसमें हम ऐसे बुन देंगे। फिर वही एक चेन बनानी है और यही सेम जगह डाल के वही हम दो डबल क्रोशिया बुन लेंगे, एक और ये दो। ये देखें इसी तरह से अपनी ये पूरी रो कंप्लीट करनी है। इस रो में हमारे कोई भी फंदे नहीं पड़ रहे हैं। ये देखिए तीसरी रो में भी हमने दो दो बीच बीच में बनाया है, तो चौथी में भी हमारा बीच बीच में दो दो ही है। तो चलिए बनाती हूँ, फिर आगे बताऊंगी क्या करना है। ये देखिए हमारी ये रो भी अब कंप्लीट ही होने वाली है लगभग। ये इस तरह से हमने बनाया, यहाँ एक चेन बनाएंगे और ये जो उभरा वाला है उसके जस्ट बगल में हम डाल के बुनेंगे। ये जो हम अभी ये, ये देखिए उभरा वाला है, अभी हमने एक चेन बनाई, यहीं पे हम डाल के बुन रहे हैं। देखिए यहाँ पे बस आपको यही चीज़ ध्यान देनी है। ये हमने यहाँ पे बुन दिया। बुनने के बाद इस तरह से करेंगे, ये जो उभरा वाला है हम यहाँ पे अपना बुन देंगे। बुनने के बाद फिर हमने एक चेन बनाई और ये डालेंगे यहाँ पे और यहाँ पे हम दो बार ही बुनेंगे, एक बार नहीं बुनना है। इस तरह से हमने दो बार बुन दिया। बुनने के बाद यहाँ पे हम इस तरह से ये देखें ऐसे करके ज्वाइंट कर लेंगे। ज्वाइंट कर लिया है हमने। अब देखिए हमने यहाँ पे दो रो में अपने फंदे नहीं बढ़ाए हैं। दूसरी हमने यहाँ पे अभी दो बनाया था, देखिए चार रो हमारी टोटल हुई है। तीसरी रो में हमने फंदे को बढ़ाया था, चौथे में नहीं बना बढ़ाया है। अब पांचवी रो में बढ़ाएंगे, फिर छठे में नहीं बना बढ़ाएंगे। बेसिकली हमने यहाँ पे देखिए अपने ये उभरे वाले के बीच में दो रखा है, यहाँ पे भी दो हो गया। अब इसके बाद दो रो में हम तीन तीन का बनाएंगे, फिर दो रो में चार चार का। अभी आगे बनाऊंगी तो आपको अच्छे से समझ आएगा। ये देखिए इस तरह से हमने यहाँ पे दो चेन बनाई। दो चेन बनाने के बाद जो हमारा उभरा वाला है इसमें हम अपना इस तरह से बुनेंगे। ये हमने बुन दिया। बुनने के बाद एक चेन बनाई और एक चेन बनाने के बाद इस तरह से करेंगे। अब देखिए इसके बीच में जो गैप है यहीं पे डाल के हमें अब यहाँ तीन बार बुनना है। एक ही जगह पे हमें बुनना है। ये देखिए एक बार हमने बुन लिया, फिर यही सेम जगह डाल के हमने दो बार बुना, यही सेम जगह डाल के हमने तीन बार बुन दिया। ये देखिए ये हमारा तीन बार हो गया है। अब हम फिर क्या करेंगे, इस तरह से करेंगे और ये जो उभरा वाला है इसमें हमने डाल के अपना ये उभरा वाला बुन लिया। बुनने के बाद फिर हमने एक चेन बनाई और एक चेन बनाने के बाद यही सेम जगह डाल के अपनी तीन डबल क्रोशिया बुनेंगे, एक, और ये देखें ये दो, और ये हमारी तीसरी। ये इस तरह से आपको दिखा देती हूँ अच्छे से। ये देखें यहाँ पे हमने तीन बुन दिया है, ये देखें यहाँ पे हमारा तीन हो गया है उभरे वाले के जस्ट बगल में। अब फिर हम इसे इसी तरह से अपनी ये पूरी रो कंप्लीट करेंगे। चलिए करती हूँ, फिर आगे बताऊँगी क्या करना है। ये देखिए ये हमारा हो गया है। अभी हमने यहाँ पे फंदे को बढ़ाया था, तीन तीन किया था। अब इस रो में हम फंदे को नहीं बढ़ाएंगे, ये जो तीन तीन है यही हम रिपीट कर लेंगे। तो देखें ये इस तरह से पहले तो हम एक दो तीन, हमने तीन चेन बनाई, इस तरह से करेंगे। जो उभरा वाला है इसे हम इस तरह से डाल के और बुन देंगे। ये हमने बुन दिया। जो ही उभरा वाला बुनना है तुरंत ही एक चेन बनानी है और उसके बाद ये देखिए ये यहीं पे डाल के अपनी हम तीन डबल क्रोशिया बुन लेंगे, एक दो और तीन। पिछले में भी तीन था, इस बार भी तीन रहेगा। फिर इस तरह से करना है और ये उभरे वाले में डाल के हमें बुन देना है। फिर एक चेन बनानी है और फिर इसके जस्ट बगल में यहीं पे ये देखिए इस तरह से डबल क्रोशिया बुनी है, एक दो ये तीन। अब यहाँ पे आप समझ लीजिए, आप इसे कितना भी लंबा बनाइए, बस यहीं पे ये जो अभी हमने यहाँ तीन बनाया है, ये देखिए अगर आप देखते हुए आएंगे तो ये देखिए यहाँ पे दो है, दो है, फिर तीन है, फिर तीन हुआ, अब फिर अगले में यहाँ चार हो जाएगा, फिर उसके बाद वाले में भी चार रहेगा, फिर नेक्स्ट रो में पाँच हो जाएगा, उसके बाद वाली रो में भी पाँच हो जाएगा। मीन्स दो दो रो में ये हमारा डिवाइड रहेगा, दो दो रो में ही हमारा ये बनेगा। दो रो में तीन है, दो रो में चार रहेगा, दो रो में पाँच, दो रो में छः, इस तरह से हम इसे पूरा बड़ा करेंगे। तो चलिए अब मैं इसे बड़ा कर लूँगी, फिर आगे आपको बताती हूँ और दिखा भी दूंगी, समझा दूंगी, तो आपको और अच्छे से समझ आएगा। तो चलिए मैं बड़ा करती हूँ, फिर आगे बताऊँगी क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे इसे इतना बुन लिया है। अगर आपको मैं दिखाऊं, ये देखिए पास से, ये देखिए ये हमने दो दो डबल क्रोशिया बुनी है, एक और दो। फिर इसके बाद हमारी ये एक दो तीन हुई है, फिर अगली रो पे भी हमारी तीन है। फिर नेक्स्ट रो में हमने देखें एक दो तीन चार बुनी है और इसके बाद वाले में भी हमारी चार है और लास्ट वाले में हमने पांच बुनी है। बस इतने पे हमारा ये कंप्लीट हो गया है। आपको जितना भी लंबा चाहिए आप इसे लंबा कर सकते हैं और आपको और छोटा चाहिए तो आप और छोटा कर सकते हैं। अब चले हम इसका बॉर्डर बनाते हैं। बॉर्डर में एकदम प्लेन सा बनाऊंगी, बट उतनी से ही हमारा काफ़ी हाईलाइट हो जाएगा। तो आप चाहें तो यहाँ पे इस तरह से एक चेन बना के और हल्का सा लंबा करके अपना ये कलर कट कर लीजिए और अपना दूसरा कलर लगा लीजिए। तो ये मैंने कट कर दिया और कट करने के बाद कहीं से भी हम अपना दूसरा कलर लगा सकते हैं। तो थोड़ा सा आगे निकल के लगा लेते हैं। हम बुनेंगे कहाँ से, ये देखें ये जो हमने यहाँ पे ये डबल क्रोशिया हमारी आ रही है, आप समझ लीजिए ये जो आपका सर्कल आएगा, ये देखिए ये ऐसे करके हाफ सर्कल आ रहा है, इसी के ही सेंटर से हम स्टार्ट करेंगे। ये सेंटर हमारा यहाँ पे आ रहा है तो यहाँ से हम ऐसे स्टार्ट करेंगे। जब हम इसे यहाँ से हल्का सा दबाएंगे तो ये और उभर उभर के आएगा। बस इसी वजह से हम यहाँ से ऊन अपना लगा के और बुनना स्टार्ट करेंगे। इस तरह से हमने लगाया, लगाने के बाद हमने इसे ऐसे लॉक कर दिया। अब लॉक करने के बाद हमें क्या करना है, यहाँ सभी चेन में एक एक बार ये देखिए इस तरह से हाफ डबल क्रोशिया बुनिए। हाफ डबल क्रोशिया कैसे बुनते हैं, इस तरह से हमें करना है। हमने फर्स्ट चेन में डाला, पीछे से फंदे को निकाला, तीन फंदे, तीनों को एक साथ हमने बुन दिया। फिर हमने इस तरह से किया, अगली चेन में हम देखें इस तरह से एक बार हाफ डबल क्रोशिया और यहीं सेम चेन में एक और बार हाफ डबल क्रोशिया बुनेंगे। हमने दो बार हाफ डबल क्रोशिया बुनी, एक चेन में एक बार बुनना है और दूसरी चेन में दो बार। तो फिर देखिए नेक्स्ट चेन में हमने एक बार हाफ डबल क्रोशिया बनाई, इसके बाद जो चेन आएगी इसमें हम दो बार बुनेंगे, ये एक और यहीं सेम चेन में एक और बार, ये हमारा दो हो गया। फिर अगली चेन में हम एक बार बुनेंगे, ये हमने एक बार बुन दिया हाफ डबल क्रोशिया। और फिर इसके बाद वाली चेन में हमें देखिए क्या करना है, ये जब ये हमारी, ये देखिए ये जो हमने उभरा वाला बुना है इसके ऊपर वाली आ रही है, तो हम क्या करेंगे, ये नीचे वाली चेन लेंगे और इस तरह से हम इसे ज्वाइंट करेंगे। ये देखिए ये ऐसे करके हमारा छोटा छोटा सा सर्कल जैसा आएगा। फिर हमने इस तरह से किया, नेक्स्ट चेन में हमने एक बार हाफ डबल क्रोशिया बुन दिया, उसके बाद वाले में हम दो बार बुनेंगे, ये एक और ये दो। फिर अगली चेन में हमने एक बार हाफ डबल क्रोशिया बुना, फिर हम इसके बाद वाले में दो बार बुनेंगे, एक और ये दो। फिर नेक्स्ट चेन में हमने एक बार हाफ डबल क्रोशिया बुनी। और फिर देखिए ये जो हमने उभरा वाला बुना हुआ है इसके ऊपर वाली चेन है, तो यहाँ पे देखिए ये हम इस तरह से लेंगे, फंदे को निकालेंगे और बुन देंगे। ये देखिए ऐसे करके, ऐसे ही अब हम इसके पूरे राउंड में बुनेंगे। चलिए बुन लेती हूँ, फिर आके आपको बताऊंगी क्या करना है। ये देखिए ये बहुत ही खूबसूरत सी हमारी ये ड्रेस बन के रेडी हो गई है। आप देख सकते हैं पूरा एकदम बढ़िया सा हमारा सर्कल आया है। अब हमने यहाँ पे सिंपल सी चेन बनाई है डोरी डालने के लिए, सेम कलर में बनाई है। तो देखिए ये इस तरह से करके हम यहाँ पे डाल देंगे, तो हम बांध लेंगे इसे ईजिली। बहुत ही खूबसूरत सी हमारी ये ड्रेस बन के रेडी होगी। आप किसी भी साइज में बनाएं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अभी मैं इस पर छोटा सा एक फ्लावर बना के दिखाती हूँ आपको, हम लगा लेंगे तो उससे वो ये हमारा और भी सुंदर लगने लगेगा। तो फ्लावर के लिए हम अपना सेकंड कलर लेंगे। हमें जैसे लूप बनाई थी वैसे ही हमने यहाँ पे एक छोटी सी लूप बनाई और बनाने के बाद इसमें अपने हुक को डालेंगे। डालने के बाद हमने यहाँ पे चेन बनानी है। तो देखें ये इस तरह से ये हमने एक दो तीन चार, हमने चार चेन बनाई। चार चेन बनाने के बाद फर्स्ट चेन में हम डालेंगे, ये इस तरह से हमने डाला, यहाँ से ऐसे निकाल लेंगे उनको। ये देखिए छोटा सा सर्कल बन गया है। अब क्या करना है, एक दो तीन, चार, पाँच, छः। छः चेन बनानी है और इसी छोटे से सर्कल में डाल के ज्वाइंट कर लेना है। ये देखिए, इस तरह से हमने यहाँ पे ज्वाइंट कर दिया। फिर वही चीज़ करेंगे, छः चेन बनाएँगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। छः चेन बनाने के बाद इसी छोटे से सर्कल में डाल के फिर से ज्वाइंट करेंगे। ऐसे ही हम यहाँ पे पाँच छः बार करेंगे तो हमारा छोटा सा फ्लावर बनेगा। चलिए बना लेती हूँ, फिर आगे बताऊँगी क्या करना। ये देखिए, हमने यहाँ पे इस पे ये फ्लावर लगा दिए हैं, बहुत ही अच्छे से आगे है। इस पे मैंने ये फेवी बॉन्ड की हेल्प से चिपका दिया है। आप इसे सुई धागे से सिल भी सकते हैं। देखिए इस तरह से फेवी बॉन्ड मिलता है, इसकी हेल्प से ये बहुत जल्दी से चिपक जाता है। अब चलिए इसे हम कान्हा जी को पहना लेते हैं। ये हमारे चार नंबर के कान्हा है। तो ये देखिए गाइस, यहाँ पे हमने चार नंबर के कान्हा को पोशाक पहना दी है। इसे पहना के मैंने आपको वीडियो की स्टार्टिंग में ही दिखा दिया। अगर आपने वीडियो स्टार्टिंग में स्किप कर दी है तो आप जाके चेक कर सकते हैं। वैसे ये ड्रेस आप तीन नंबर, चार नंबर और पाँच नंबर के कान्हा को पहनाई, पहना सकते हैं। मैंने वीडियो में आपको ऑलरेडी बता दिया है कि आप सभी साइज में इसे कैसे बना सकते हैं। तो सभी साइज के चोली और कैप दोनों का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स मिल जाएगा, वहां से देख के आप मैचिंग की कैप भी बनाइए। इस पे आप ये पिंक कलर की कैप बनाएंगे तो ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो आप इसे इजीली बनाइए और अपने कान्हा जी को पहनाइए। आई होप वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को भी सब्सक्राइब करें। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हरे कृष्णा, राधे राधे।